Hello everyone, I hope कि आपके इंग्लिश के पेपर की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो 31 को आप लोगों का पेपर है, तो 31 के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सैम्पल पेपर है ये। इसके अंदर अगर आपने कोई सैम्पल पेपर सॉल्व कर रखा है तो भी इसे कंप्लीटली देखना, और अगर नहीं कर रखा है तो तो, तो 100% इसे कंप्लीटली देखना, क्योंकि देखो इसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं, इसके अंदर सारे के सारे जितने भी सिलेक्टेड आपके पिछले 10 सालों के अंदर क्वेश्चंस आए हैं वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो उन क्वेश्चंस को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, क्योंकि ये जो पेपर है ये पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है कि कल आपको इस पेपर में से क्वेश्चंस देखने को मिल जाएं, पर मैं ऐसा आपको नहीं बोलूँगा कि एग्जैक्टली ऐसा पेपर आएगा। पेपर पैटर्न यही रहेगा, बस क्वेश्चंस अलग हो जाएंगे, और अगर आप इसको सॉल्व कर लोगे तो आप कल वाला पेपर बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि आरबीएसई के क्लास टेंथ के कोई भी सैम्पल पेपर प्रोवाइड नहीं करवाता। अगर कोई करवाता भी है तो वो क्या करता है कि एक दो मिनट के अंदर बता देता है कि ये पेपर है, इसको देख लो आराम से, सॉल्व कोई भी नहीं करवाता। तो आज आपको कंप्लीटली SKR Education channel के ऊपर फुल ऑन सॉल्यूशन मिलेगा, हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा, हर एक आंसर का सॉल्यूशन मिलेगा। तो भैया ये सैम्पल पेपर का सॉल्यूशन है, तो इसी बात पर लाइक मार दो, क्योंकि इंडिया के अंदर ऐसा कोई भी एजुकेशनल चैनल नहीं है जो कि आपको कंप्लीट सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएगा। तो इसी बात के ऊपर लाइक और सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद में आपको ऐसे आपके साइंस के, मैथ्स के सभी के इंपॉर्टेंट पेपर और क्वेश्चंस वगैरह प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो लाइक और सब्सक्राइब करना बनता है, तो भैया जल्दी से लाइक करो और सब्सक्राइब करो। अब देखो इसके अंदर सबसे पहले बात करें पेपर कितने नंबर का रहेगा। पेपर रहेगा 80 नंबर का और सवा तीन घंटे का टाइम रहेगा, और पेपर के अंदर कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना। ये बात अपने दिमाग में डाल लो कि कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे और सारा का सारा पेपर अटेम्प्ट करेंगे। और अपने आप से प्रॉमिस करो कि I will score 100%। ये मेरे को चाहिए, I will score. मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर लिखो कि I will score 80, ठीक है। क्योंकि देखो जब तक खुद से वादा नहीं करोगे जब तक कैसे कर पाओगे। तो यहाँ पर ये वाला वादा आप लोगों से है कि 80 आउट ऑफ 80 सभी के आएंगे। बहुत आसान होता है लाना, बस ध्यान से सुनना। अब देखो सबसे पहले आएंगे यहाँ पर पैसेज नंबर ए, मतलब कि एक पैसेज रहेगा अनसीन जो कि आपका पढ़ा हुआ नहीं रहेगा। इसमें पहले आपको पढ़ना है और फिर उसके बाद में आंसर फाइंड आउट करने हैं। तो पहले इसको पढ़ो ध्यान से, इसको वीडियो को पॉज करो और इसको पढ़ो, और फिर मैं इसके आंसर्स बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पर इसके अंदर सबसे पहला जो क्वेश्चन है, देखो बहुत आसान क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन बहुत ही आसान है। तो पहले वाले का आंसर मेरे को बताओ कि पहले वाले का आंसर क्या है। देखो अब अगर पहले वाले के आंसर की बात करूँ, what is the name of bear, तो नेम ऑफ बियर की अगर बात करें तो ये यहाँ पर ये वाली लाइन के अंदर है कालू the beer, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, आपको सीधा से एक वर्ड के अंदर लिख देना है कालू, इसका नाम है। अब उसके बाद में यहाँ पर आता है सेकंड वाला क्वेश्चन जिसके अंदर क्या है कि who pushed a stone in a mouth of crocodile. तो यहाँ पर किसने करा था, गर्ल्स तो उसको फीड कर रही थी स्वीट पोटैटो से, लेकिन जो बॉयज़ थे उन्होंने उसके मुंह में डाल दिया था क्या, पत्थर। अब उसके बाद में थर्ड वाला है, थर्ड वाले के अंदर बोला गया कि how did the peoples look at elephant. तो जो लोग हैं वो ग्रीडी देखते थे कि उसको लगता था कि जो उसका ट्रंक है उसको बेच करके वो पैसे कमाएंगे, तो ग्रीडी लुक देते थे एलिफेंट को कि उसके दांत निकाल लेंगे और फिर उसे बेचेंगे। तो यहाँ पर ग्रीडी लुक इसका एकदम से करेक्ट आंसर है। फिर यहाँ पर इसके अंदर है कि how How stomach act for the 10 days. तो यहाँ पर इसके अंदर हुज स्टोमच मतलब कि किसका स्टोमच स्टक हुआ था, तो यहाँ पर क्रोकोडाइल का हुआ था, तो क्रोकोडाइल इसका एकदम से करेक्ट आंसर है। फिर चलते हैं यहाँ पर इसी के क्वेश्चन नंबर 17 के अंदर कि how did the boys react seeing the bear in the pen. तो इसमें क्या हुआ था कि जो बॉयज़ थे उन्होंने क्या करा था कि उसको ब्रेड्स खिला रहे थे। जब वो उसको ब्रेड खिला रहे थे तो लास्ट वाला जो ब्रेड का टुकड़ा था उसके अंदर उन्होंने ब्लेड लगा दी थी, जिस वजह से उसके माउथ में से जो खून आ रहा था और उसको दर्द हो रहा था, तो उसको देख करके लड़के क्या कर रहे थे, हंस रहे थे। तो इसका आंसर रहेगा कि in the in the pain the boys clapped their hands and laughed. तो इसका आंसर ये हो गया। पांचों के आंसर ये हो चुके हैं। इसी तरीके से आपको पैसेज नंबर सेकंड सॉल्व करना है, तो पैसेज नंबर सेकंड को वीडियो को पोस्ट करो और फिर उसके बाद में इसको सॉल्व करो। और ये पेपर कहाँ पर मिलेगा, आप लोगों का एक डाउट रहता है कि सर ये पेपर कहाँ पर मिलेगा, तो पेपर आपको मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर। तो नीचे एक टेलीग्राम का ग्रुप है, उसके ऊपर जाओ, उसके ऊपर जाकर के ज्वाइन करो, वहाँ पर आपको ये पेपर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अब उसके बाद में यहाँ पर आते हैं सेक्शन बी। अब देखिए सेक्शन बी क्या है, सेक्शन बी के अंदर आप लोगों को मिलेंगे दो क्वेश्चंस। अभी देखिए इस तरीके से इसमें क्वेश्चन रहेगा। सबसे पहले क्वेश्चन को हम करते हैं ग्यारहवें वाले को, सपोज you are Rashmi और राजेश। तो अब देखो इसके अंदर स्टूडेंट्स सबसे बड़ी गलती आप लोग क्या करोगे कि आप इसके अंदर अपना नाम लिख दोगे। जैसे कि मेरा नाम आयुष है तो मैं आयुष लिख दूंगा, आयुष नहीं लिखना। जब इसमें बोल दिया जाए कि तुम्हारा नाम रश्मि और राजेश है तो मैं आयुष नहीं लिखूंगा, मैं लिखूंगा राजेश, ठीक है। तो ये वाली छोटी छोटी गलतियां पर ये कल एग्जाम में होंगी, तो इन गलतियों को नहीं करेंगे हम, हम अच्छे से पेपर दे के आएंगे। तो यहाँ पर बोला गया कि आप क्लास टेंथ में स्टडी करते हैं government senior secondary school Kota में, और आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है प्रिंसिपल को कि for the two days leave to due to sickness. तो ये बहुत ही आसान एप्लीकेशन है, ये जो हम आज से फिफ्थ क्लास से लिखते हुए आ रहे हैं वही एप्लीकेशन लिखनी है। मैं फिर भी एक बार फॉर्मेट बता देता हूँ। सबसे पहले तो लिखेंगे टू, और फिर उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे टू the principal, ठीक है, ये यहाँ पर हो गया प्रिंसिपल, और फिर उसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल, और फिर नीचे लिख देंगे कोटा, ठीक है। अब उसके बाद में इसके बाद में क्या आएगा, वो आएगा डेट कि क्या डेट है, डेट जो भी हो उस दिन की, जैसे कि एग्जाम की डेट लिख देना या फिर उससे एक दो दिन पहले की। और फिर उसके बाद में सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट यहाँ पर है कि सिक लीव, टू डेज़ की लीव चाहिए क्योंकि I am sick, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर आपको लिखना होगा रेस्पेक्टेड सर और मैम। देखो यहाँ पर क्या आएगा, सर और मैडम, ठीक है, दोनों के दोनों आएंगे सर और मैम। और फिर उसके बाद में आप क्या लिखेंगे, सर और मैम आ गया। अब उसके बाद में लिखना पड़ेगा कि I am Rajesh, ठीक है। देखो यहाँ पर सुनो, I am Rajesh, student of class tenth, student of class 10th of your school, and I am uh, suffering from fever from the last 2 days, so that I am not able to attend the school for the next 2 days. Sir, please grant me leave for the 3 days. बस इतनी सी है, 3 से 4 लाइनें लिखनी होंगी। और फिर लास्ट के अंदर क्या लिखना होगा, लास्ट के अंदर आपको लिखना होगा योर्स ओबीडेंटली, और फिर उसके बाद में योर्स ओबीडेंटली के बाद में नाम जो कि है राजेश। राजेश के बाद में अगर रोल क्लास टेंथ लिख देना, क्लास टेंथ लिखने के बाद में रोल नंबर लिख देना, रोल नंबर ये वाला मत लिख देना अपने एग्जाम वाला, रोल नंबर लिखना है वन टू थ्री, क्योंकि पता है कि ये किसी का भी रोल नंबर नहीं है, तो ऐसी गलतियां मत करना एग्जाम के अंदर कि अपना रोल नंबर लिख रहे हो, अपना नाम लिख रहे हो। जहाँ पर भी आप अपना नाम या फिर रोल नंबर दिखाओगे वहाँ पर क्या होता है कि ये बोलते हैं कि पेपर के अंदर आप लोग एक तरीके से इन्विजिलेटर को परेशान, मतलब एक तरीके से उनको बताना चाह रहे हो कि आप कौन हो। तो नाम और रोल नंबर, मोबाइल नंबर, ऐसी कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको पेपर में नहीं देनी है, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर आते हैं सी का ही सेकंड पार्ट, जो कि है यहाँ पर you are विद्या और Vishal studying in the class tenth in government senior secondary school. पहले हम कोटा में थे, अब हम हो गए अजमेर में। आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है हेड मास्टर को कि जो आपका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट है वो इशू करवा दें। तो एग्जैक्टली दोनों का पैटर्न सेम ही है। इसके अंदर जो सब्जेक्ट रहेगा कि यहाँ पर इशू योर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट इसका सब्जेक्ट रहेगा, और उसके अंदर सब्जेक्ट क्या था कि यहाँ पर two days leave due to sickness. तो ये दोनों के सब्जेक्ट चेंज है और बाकी पूरी पूरी लैंग्वेज वही रहेगी और फॉर्मेट वही रहने वाला है। अब आता है इसका क्वेश्चन नंबर जो है बारहवां। अब देखो क्वेश्चन नंबर बारहवें के अंदर क्या करना है, आपको एक लिखना है, एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है पचास वर्ड्स का। अब देखो बच्चे पचास वर्ड्स को देख करके क्या समझते हैं, वो ये समझते हैं कि इसके अंदर एक एक वर्ड करके काउंट करेंगे, एक दो तीन करके ऐसे काउंट करते हैं। ऐसे काउंट नहीं करते एग्जाम में। जैसे कि फिफ्टी वर्ड्स लिखा हो तो फिफ्टी वर्ड्स का मतलब है कि आपको कम से कम पाँच से छः लाइनें लिखनी है और उससे ज़्यादा नहीं लिखना, ना उससे कम लिखना है। तो टीचर क्या होता है इसमें ये माना जाता है कि एक लाइन के अंदर कितने वर्ड होते हैं भाई, एक लाइन के अंदर दस वर्ड्स होते हैं, ठीक है। एक लाइन के अंदर दस वर्ड होते हैं, तो पचास वर्ड्स का मतलब ये होगी कि पाँच से छः लाइनों के अंदर आपको इसे लिखना होगा। अब एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है, किसके ऊपर लिखना है कि आपको एक विजिट टू जू, जू में जब आप गए तो आपको उसके बारे में लिखना होगा। तो उसकी कुछ आउटलाइंस दी हुई हैं कि जब आप जू में गए तो आपने बर्ड्स देखे, एनिमल्स देखे, क्लास टीचर के साथ में गए थे, क्लास जो क्लास पूरी पूरी क्लास गई थी क्लास टीचर के साथ में, और लॉयंस देखे, टाइगर देखे, इस तरीके से ये सब कुछ इसके अंदर दिया होता है। ये जितने भी वर्ड्स हैं इनको ज़रूर से इंक्लूड करना। अगर इनसे भी सेंटेंस बना करके लिख दोगे, हर एक वर्ड से सेंटेंस बना करके लिख दोगे तो भी आराम से बहुत ही अच्छा शॉर्ट पैराग्राफ लिखा जाएगा। और थोड़ी ग्रामर का ध्यान रखना, वर्ब वगैरह का, तो वहाँ से बहुत ही अच्छे से ये हो जाएगा। अभी अगर ये वाला नहीं लिखना है तो अब उसके बाद में अपने बेस्ट फ्रेंड का लिख दो, माय बेस्ट फ्रेंड, जो भी आपका बेस्ट फ्रेंड है उसका नाम लिख देना कि मेरा बेस्ट फ्रेंड का नाम है रामू, और फिर वो क्या करता है, वो बहुत ही अच्छा है पढ़ाई में, वो कॉर्पोरेटिव है, हर किसी की हेल्प करता है। ऐसी सब कुछ अच्छी अच्छी बातें लिखनी होती है। ये नहीं कि अपने दोस्त की बुराई कर रहे हो, एग्जाम में बुराई मत करना, बहुत ही अच्छे अच्छे से लिखोगे तो टीचर भी अच्छा रहेगा। और राइटिंग का थोड़ा विशेष करके ध्यान रखना, थोड़ी राइटिंग जो है वो थोड़ी सुंदर लिखना। अब ये नहीं कि पूरे पूरे पेपर में इतनी सुंदर सुंदर लिख रहे हो कि पेपर ही छूट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। पेपर के अंदर साफ़ सुथरा लिखना, मतलब काटा पीटी ज़्यादा नहीं करनी, साफ़ सुथरा लिखना, जैसे भी आप लिखते हो वैसे लिखो, ज़्यादा उसके ऊपर सुंदरता पर ध्यान मत देना, अदरवाइज पेपर छूट जाएगा। अब यहाँ पर आता है भाई कौन से वाला क्वेश्चन है, ये है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब देखो स्टोरी है, ये स्टोरी बहुत ही आसान स्टोरी आने वाली है जो कि आप लोगों ने पढ़ रखी होगी। अब पहली वाली जो स्टोरी है वो है कौवे वाली, मतलब कि एक कौवा था उसकी है कि ये क्या बोल रहा हूँ, नहीं ये दूसरी वाली है। इसके अंदर ये कौन सी वाली स्टोरी है, ये है वो ब्रेड का टुकड़ा, मतलब कि एक कुत्ता था जो कि ना ब्रेड का टुकड़ा मुंह में लेके जा रहा था और वो पुल के ऊपर से जाता है और वो नीचे पानी के अंदर अपनी परछाई देखता है और परछाई देख करके वो क्या करता है, वो सोचता है कि ना मैं ना उसको परछाई में अपनी परछाई दिखती है, जैसे कि कांच के अंदर आप लोग देखते हो वैसे ही उसमें दिखती है। तो वो सोचता है कि यार मैं इससे छीन लूँगा और मैं इसको डरा दूंगा। पहले वो डराता है खूब, फिर उसके बाद में वो सोचता है कि मैं ज़ोर से भौंकूंगा तो ये छोड़ देगा। तो फिर एक तरीके से क्या था, उसके मन में लालच था कि मैं इसका ले लूँगा, तो इस लालच की वजह से उसने क्या करा, उसने ज़ोर से भौंका। तो जैसे ही उसने भौंका तो उसके मुंह में जो ब्रेड का टुकड़ा था वो नीचे गिर गया। और फिर उसके बाद में क्या हुआ, ना तो उसे ब्रेड का टुकड़ा मिला ना के बाद। तो यहाँ पर ग्रेडी के बारे में है, और इसका एक बात याद रखना कि इसके अंदर एक तो टाइटल लिखना होता है। क्या लिखना होता है, टाइटल इसमें ज़रूर से लिखिएगा, टाइटल लिखना है और फिर उसके बाद में लास्ट के अंदर लिखना है मोरल, ठीक है। टाइटल और मोरल लिखोगे तो इसके अंदर पूरे पूरा पाँच में से पाँच नंबर मिलेंगे, कोई भी नंबर नहीं काटने वाला। अब इसी तरीके से इसी का ये सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट के अंदर वो वाली कहानी है बंदर और टोपी वाले की। जैसे कि टोपी वाला था, टोपी वाला दिन में गांव-गांव घूमता था, अपनी टोपियां बेचता था। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि वो काफ़ी ज़्यादा थक गया, तो वो क्या पेड़ के नीचे जा कर के बैठ गया और उस दिन पेड़ के ऊपर थे बंदर। तो बंदर क्या करते हैं, उसकी सारी की सारी टोपी ले लेते हैं। टोपी लेने के बाद में वो अपने सर पर लगा लेते हैं। तो वो जब खड़ा होता है तो वो देखता है कि सारी की सारी टोपियाँ उसकी गायब हैं, एक ही टोपी थी उसके सर पर। तो बंदर की एक आदत होती है कि वो नकल करता है। तो उसने दिमाग लगाया, उसने सिर पर लगाई तो सभी ने सिर पर लगा ली, उसने हाथ में ली तो सभी ने हाथ में ले ली। फिर उसने क्या करा कि उसको नीचे फेंक दिया, तो सभी बंदरों ने नीचे फेंक दिया। और फिर उसके बाद में जब सभी ने नीचे फेंक दिया तो वो अपनी टोपी लेकर के चला गया। तो ये है इतनी आसान सी स्टोरी, इसको अपने शब्दों के अंदर लिख देना और कोई भी पेपर टफ नहीं आने वाला, पेपर बहुत ही आसान आता है। बस आप लोगों को लगता है कि पेपर टफ होगा, बहुत ही आसान पेपर है, तो इसको अच्छे से करना। अब देखो यहाँ पर जी ये जो है सेक्शन सी, ये है भाई ग्रामर वाला। देखो ग्रामर वाला सेक्शन इतना आसान होगा, इतना आसान होगा कि सबसे पहले देखो कौन सा वाला सेक्शन करना चाहिए। सबसे पहले सेक्शन जाती करना लिटरेचर वाला। अब देखो लिटरेचर वाले के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि उसके अंदर पता है कि कौन से क्वेश्चन आएंगे, बुक में से ही क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। पता है कि बुक में से ये वाले क्वेश्चन आएंगे तो जल्दी जल्दी हम लिख देंगे, आंसर ही लिखने, उसके अंदर क्वेश्चंस मत लिखने बैठ जाना कि क्वेश्चन नंबर वन ये है कि what is the name of Ram, और फिर उसके अंदर लिख रहे हो कि नाम नेम, ऐसे नहीं लिखना, बस सीधा से लिखना है कि आंसर नंबर वन सबसे पहले डाल देना सेक्शन सी, सेक्शन डी डाल देना, और फिर आंसर नंबर टेन, और फिर उसके बाद में ऐसे करके उसका आंसर लिख देना, और कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहले करना लेक्चर वाला, फिर उसके बाद में करना ग्रामर वाला, फिर राइटिंग वाला, और सबसे लास्ट में करना रीडिंग वाला, क्योंकि रीडिंग वाले के अंदर टाइम लग सकता है, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड्स हैं, तो अपोजिट वर्ड देख लेना। अब देखो कितने आसान अपोजिट वर्ड्स हैं, जैसे कि फॉल्स का क्या होगा, फॉल्स का सभी को पता है कि फॉल्स का होगा ट्रू, तो सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए। अभी उसी तरीके से बताइए नाइट का क्या होगा, वो होगा डे, और फिर उसके बाद में यहाँ पर बेड का क्या होगा और रिच का क्या होगा। थर्ड और फोर्थ वाले का मेरे को कमेंट करके बताओ कि थर्ड और फोर्थ वाले का क्या आंसर। देखो बहुत आसान है, इसीलिए मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ ताकि आप लोगों को भी लगे कि हाँ भाई हमें भी आता है। तो इसका थर्ड का और फोर्थ वाले का आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए। तो जो थर्ड वाले का आंसर रहेगा, बेड का क्या रहेगा वो रहेगा गुड, और रिच का क्या रहेगा वो रहेगा पुअर, अनफिट का क्या रहेगा वो रहेगा फिट, और स्वीट का क्या रहेगा वो रहेगा सॉर, ठीक है।
अब उसके बाद में इसी तरीके से अपोजिट जेंडर के बारे में लिखना है, तो मैन का क्या होता है वो होता है वुमेन, और फिर फादर का क्या होता है मदर, डॉटर का क्या होता है सन, और लॉयनेस का क्या होता है वो होता है लॉइन। तो यहाँ पर बताओ कि ग्रूम का क्या होगा। फिफ्थ वाले का आंसर क्या होगा मुझे कमेंट करिए कि फिफ्थ वाले का आंसर क्या है। देखते कितने बच्चों को पता है ग्रूम का मतलब क्या होता है। अब देखो यहाँ पर ग्रूम का मतलब क्या होता है, जल्दी बताइए भैया मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर। अब देखो मैं आपको बताता हूँ कि इसका आंसर क्या रहेगा। इसका आंसर रहेगा वो रहेगा ब्राइड, ठीक है। ब्राइड मतलब ये होता है दुल्हन और ग्रूम मतलब होता है दूल्हा। तो दूल्हा दुल्हन की शादी होती है, तो उसी तरीके से ये याद रखना कि ग्रूम और ब्राइड रहते हैं। और फिर हैन की बात करें तो हैन का जो अपोजिट रहेगा वो रहेगा कॉक, ठीक है। हैन का अपोजिट रहता है वो रहता है कॉक, मुर्गी का मुर्गा रहता है, ठीक है। अब उसके बाद में नेक्स्ट चलते हैं इसमें। अब इसके अंदर बोला गया है कि write the number of the words in the following words, तो मतलब कि write the number of following words. ये पता नहीं कौन सा क्वेश्चन है, तो ये वाला थोड़ा स्किप कर देना, गलत क्वेश्चन है ये शायद। अब उसके बाद में यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17 है। क्वेश्चन नंबर 17 जो क्वेश्चन है इसके अंदर आर्टिकल लगाने हैं ए एन द में से। तो अब आर्टिकल लगाते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि he is. अब देखो यहाँ पर आपको बताता हूँ आर्टिकल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ कि ए कहाँ पर आएगा, एन कहाँ पर आएगा और द कहाँ पर आएगा। तो ए और एन का तो सिंपल सा फंडा है कि जहाँ पर भी क्या है, जहाँ पर भी ए ई आई ओ यू आई, मतलब ये इनको बोलते हैं वोवल्स। जहाँ पर भी वोवल्स आएंगे वहाँ पर क्या लगेगा एन, ठीक है, वोवल्स के लिए लगेगा एन और बचे हुए सभी की जगह पर लग जाएगा ए। तो सिंपल सी बात याद रखना, जैसे कि अगर कह दिया जाए कि अब बोल दिया जाए अगर कहाँ पर भी कोई भी वर्ड है जो कि ए से स्टार्ट हो रहा है तो उसके आगे लगा देना एन, और कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं। जैसे कि एन एप्पल होगा, ठीक है, एन एप्पल होगा। अब मेरे को बताओ कि इसके लिए क्या आएगा, बॉय के लिए ए आएगा या फिर एन आएगा, ठीक है, ए आएगा या फिर एन आएगा। मेरे को इसका आंसर बताइए कि बॉय के लिए ए आएगा या फिर एन आएगा। जल्दी से जवाब दो मेरे को कि ए आने वाला है या फिर एन आने वाला है। तो जिस किसी ने भी कहा है ए आएगा उसका सही है, क्योंकि देखो इसके अंदर ढूंढो कि बी आता है क्या, बी वाला वर्ड नहीं है तो क्या होगा इसमें एन तो आने नहीं वाला, तो क्या आएगा ए आएगा, ठीक है, ए ए इसमें आएगा। फिर उसके बाद में अगर बात करें द किसके लिए आता है, तो द उसके लिए आता है जो कि पूरे विश्व में, पूरे ब्रह्मांड में एक ही चीज़ है। तो अभी देखो यहाँ पर बात करें सन, तो सन के लिए क्या आएगा, सन के लिए आएगा ए आएगा या फिर एन आएगा या फिर द आएगा। तो देखो यहाँ पर सन क्या है भाई, एक इकलौती चीज़ है, पूरे ब्रह्मांड के अंदर एक ही है, तो जो पूरे ब्रह्मांड में एक ही होता है उसको लिए लिख देते हैं द। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा द सन, ठीक है, द सन होगा इसका आंसर। और फिर इसी तरीके से ये बताइए कि अर्थ के लिए क्या आएगा भाई, अर्थ के लिए ए आएगा, एन आएगा या फिर द आएगा। मेरे को इसका भी आंसर बताओ। देखो दो क्वेश्चन पूछे, दोनों के आंसर मुझे चाहिए। अगर ये समझ में आ गया तो फिर कल पेपर के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। तो यहाँ पर जो सबसे पहले इसका आंसर जो रहेगा वो रहेगा the earth, क्योंकि पृथ्वी एक ही है तो द इसके लिए आंसर रहेगा। अब उसके बाद में he is university boy, तो अब देखो यहाँ पर यूनिवर्सिटी बॉय है तो यहाँ पर एक तो सबसे पहले यूनिक तो है नहीं, तो द तो पहले ही हट गया, द तो आने नहीं वाला, क्योंकि एक, एक यूनिवर्सिटी बॉय एक ही थोड़ी होगा भाई, हज़ारों यूनिवर्सिटीज़ हैं, हज़ारों उसमें लड़के हैं, तो एक यूनिवर्सिटी बॉय नहीं रहेगा। अब यहाँ पर इसमें आएंगे कि ए और एन में से डिसाइड करना है। अब ए और एन में से जब डिसाइड करेंगे तो यहाँ पर एन के लिए क्या चाहिए होता है, वो चाहिए होता है ए ई आई ओ यू। तो यहाँ पर यू है तो मतलब यूनिवर्सिटी है, तो यहाँ पर एन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। तो फिर फर्स्ट वाले का जो आंसर है वो रहने वाला है बी ऑप्शन एकदम से करेक्ट है। अब चलते हैं यहाँ पर सेकंड वाले के अंदर। सेकंड वाले के अंदर है कि योगिता is a या फिर द या फिर नन, कौन से वाला आएगा। तो यहाँ पर इसमें खुद से करो, ये वाला खुद से करो कि क्या आने वाला है। मैंने अभी जो सिखाया था ए एन के लिए वो वाला लगाइए और फिर उससे सॉल्व कीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को ये लग रहा है कि मतलब आपने जो भी आंसर दिया होगा आपको ये लग रहा है कि द आना चाहिए इसमें। द इसलिए आना चाहिए क्योंकि Yogita is the most intelligent girl in her class. तो यहाँ पर ये सही है या फिर गलत है? देखो यहाँ पर the in most intelligent girl इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि वो पूरी क्लास में इकलौती है, ठीक है, पूरी क्लास में एक ही है जो कि मोस्ट इंटेलिजेंट गर्ल है, तो इसके लिए द आएगा। अब इसमें ए और एन क्यों नहीं आएगा? ए और एन इसलिए नहीं आएगा क्योंकि जैसे कि बहुत सारी चीज़ें होती है, Yogita is a girl in a class, तो यहाँ पर अगर वो होता, मतलब कि एक तरीके से अगर बोल दिया जाता है इंटेलिजेंट को हटा करके क्या बोल दिया जाता कि गर्ल, तो यहाँ पर ये आता कि is a girl in a class. तो यहाँ पर इस तरीके से आपको लिखना है। और फिर इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड है, he is an able teacher आएगा, the able आएगा या फिर कौन सा वाला आएगा। तो यहाँ पर देखो कि ए आ रहा है तो मतलब कि क्या है, ये है वोवल, तो वोवल के सामने हम क्या लगाएंगे, वोवल के सामने हम लगा देंगे ए, मतलब एन, तो एन इसका करेक्ट आंसर है। इसके लिए बी है, इसके लिए सी है और इसके लिए बी है, ठीक है। तो इसके आंसर ये हैं। अब इसी तरीके से चलते हैं इसके नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के अंदर जब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन्थ के अंदर, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ के अंदर आपको करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगानी है। तो अभी देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि गॉड, मतलब कि यहाँ पर क्या आएगा, हेल्प्ड आएगा, हेल्प्स आएगा, हेल्प या फिर हेल्पिंग। तो यहाँ पर देखो कि help those who help themselves. तो देखो यहाँ पर भगवान भी उसी की मदद करता है जो खुद की मदद करता है। भाई सुनो एक और बात, तो यहाँ पर अगर आप लोगों ने, अगर आप लोग, अ, पढ़ाई पूरी करी नहीं, खुद से मेहनत करी नहीं, और आप सोचते हैं कि भगवान आपकी मदद करेंगे, कभी नहीं करने वाले। अगर खुद से मेहनत करी होती ना जम के, तो फिर उसके बाद में भगवान आपकी कंफर्म मदद करते। तो ये बात हमेशा याद रखना अपने जीवन में कि जब तक खुद से मेहनत नहीं करोगे, जब तक पूरी दुनिया में कोई भी मदद नहीं करेगा, जहाँ तक कि भगवान भी मदद नहीं करने वाले। तो इस बात को अपने दिमाग में डाल लेना कि यहाँ पर अब इसका आंसर क्या होगा भाई। अब इसके आंसर की अगर बात करें, गॉड हेल्प्स आएगा या फिर हेल्प आएगा या फिर हेल्पिंग। तो देखो हेल्पिंग तो आने नहीं वाला क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है नहीं, और हेल्प भी नहीं आने वाला क्योंकि पास्ट टेंस है नहीं, तो दो हटा दिए। अब उसके बाद यहाँ पर हेल्प्स आएगा या फिर हेल्प आएगा। तो देखो यहाँ पर देमसेल्व्स है, तो याद रखना कि जब कभी भी देमसेल्व्स या फिर ऐसी कोई आए जिसके अंदर कि हम हमारी तरफ करें या फिर किसी और की तरफ करें, तो वहाँ पर आएगा हेल्प्स। तो यहाँ पर इसके अंदर हेल्प्स वाला सही रहेगा, तो हेल्प्स इसका करेक्ट आंसर है, बी ऑप्शन करेक्ट है। अब यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन है कि लास्ट Night I went to college, मतलब कि एक तरीके से देखो ये पास्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पर पास्ट की बात होती है तो आपको क्या लगाना है भाई, सीधा सा आंख बंद करके सेकंड वर्ब फॉर्म लगानी है। तो सेकंड वर्ब कौन सी होगी, वो होगी यहाँ पर वेंट। तो आई वेंट, वेंट नहीं होगा शायद, बताओ इसमें से मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कि बी और सी में से कौन सा होगा। अब मैंने इतना पढ़ा दी तो मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कि बी और सी में से कौन सा होगा, तो मेरे को बताओ कि कमेंट बॉक्स में कौन से वाला आंसर करेक्ट है। देखो एक तरीके से मैंने यही क्वेश्चन पूछ लिया, अब मैं बच्चा बन गया और आप लोग टीचर बन गए। अब आप मेरे को बताओ कि इसका आंसर बी और सी में से कौन सा रहेगा। अब इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि यहाँ पर दे, अब देखो यहाँ पर दे है, दे कौन सा होती है, होता है पैरेलल, ठीक है। पैरेलल का मतलब ये होता है कि एक से ज़्यादा, और यहाँ पर सिंगुलर की बात याद रखना, सिंगुलर और पैरेलल। अगर सिंगुलर होता है तो वहाँ पर इज़ लगाते हैं, और अगर पैरेलल रहता है तो वहाँ पर आर लगाते हैं, और सिंगुलर रहता है तो वहाँ पर वॉज लगाते हैं, और अगर पैरेलल रहता है तो वहाँ पर वर लगाते हैं। ये कुछ बातें हैं जो कि याद रखनी है। अब यहाँ पर इसके अंदर बोला है कि अब देखो यहाँ पर क्या है, दे गोइंग टू जयपुर, तो यहाँ पर क्या आएगा, ये सिंगुलर है या फिर पैरेलल है। तो यहाँ पर ये सिंगुलर नहीं है, पैरेलल है, क्योंकि ज़्यादा हैं, बहुत सारे हैं, और तो यहाँ पर क्या आएगा कि आर आएगा। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर जो रहने वाला है डी ऑप्शन करेक्ट है, डी ऑप्शन इसका एकदम से सही आंसर है। अब उसके बाद में आता है सेक्शन डी, जो कि है टेक्स्ट बुक वाला क्वेश्चन। तो भैया सबसे पहले वाला जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा, the gentleman found inside the box. तो उसको जेंटलमैन को बॉक्स में क्या मिला था, ए बी सी डी में से कौन से वाला उत्तर रहेगा। तो जल्दी से इसका आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए। सारे के सारे जितने भी पांचों के पांचों क्वेश्चन हैं, जो भी कर रहा है सभी के सभी कीजिए, इनके आंसर मुझे बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर। A B C D first second third fourth, एक से लेकर के पाँच तक के मुझे आंसर बता दीजिए कि sir A B C D E, इस तरीके से आंसर मुझे बता दो जो भी आंसर हैं आप लोग के। और फिर इसी तरीके से ये पूरे पूरे क्वेश्चंस रहने वाले, ट्रू फॉल्स वाले स्टेटमेंट देख लेना। ये देखो ये ट्रू फॉल्स वाले स्टेटमेंट है, और फिर उसके बाद में मैच द कॉलम है। तो ये सब कुछ आराम से देख लेना, कोई भी ज़्यादा पेपर टफ नहीं है, बहुत ही आसान पेपर आने वाला है। और ये वाला पेपर आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम जो चैनल है उसको ज्वाइन करना मत भूलना। और अगर अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो लाइक करो जल्दी से, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि ऐसी ही और वीडियोज़ आप लोगों को मिलेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी बढ़िया से पेपर के साथ में, तो वो भी आप लोगों को हेल्प करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।